Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो शाम का टाइम है, शाम के करीब छः बज रहे हैं अभी। तो हल्का हल्का धूप है, मौसम काफ़ी अच्छा हो रखा है, लेकिन हल्की हल्की धूप, दिन भर तो मौसम ठंडा था लेकिन अभी हल्की हल्की धूप निकली है। तो ठंडा है लेकिन थोड़ी थोड़ी गर्मी भी धूप से स्टार्ट हो गई है। आज बारिश नहीं हुई है, देखते हैं बारिश शाम तक होती है कि नहीं। कल बारिश हुई थी अच्छी। तो मौसम अच्छा रहता है ना, तो कुछ जो चटपटा इस टाइप का कुछ खाने पीने का मन करता है। तो आज मैं बना रही हूँ ये उड़द दाल की कचौड़ी, ये देखिए। तो इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। कचौड़ी बनाऊँगी और वो आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले इसको पीस लेती हूँ क्योंकि लाइट का कोई ठिकाना नहीं है। लाइट जो है थोड़ी सी डीम हो गई है, तो देखती हूँ पीस जाता है कि नहीं। पहले पीस लूँ, उसके बाद फिर तैयारी आगे की करूँगी। तो चलिए देखते हैं।
ज्यों ही मैं पीसने गई ना, लाइट बिल्कुल डीम हो गई, फिर सही नहीं हुआ तो मैंने सोचा तब तक मैं आटा ही लगा लेती हूँ। तो आटे के लिए देखिए मैंने गेहूँ का आटा लिया है, मैदा नहीं लिया है, और इसमें अजवाइन और नमक थोड़ा सा डाला है। उसके बाद देसी घी से जो है मोयन दूँगी। तो देसी घी की जगह वो रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन देसी घी से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैंने देसी घी लिया है और बहुत ही अच्छे से मतलब मलना है और ना लड्डू की तरह जैसे बनने लगता है, तो इतना होना चाहिए, इतना देर मलना है। और थोड़ा सा घी या तेल की मात्रा भी ज़्यादा रहता है तो सही रहता है। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं गूँथ ले रही हूँ। तो बहुत ही जैसे वैसे तो हम लोग जो भरावन वाला जो भी बनाते हैं तो उसको थोड़ा सा गीला रखते हैं, सॉफ्ट रखते हैं, लेकिन कचौड़ियों के लिए थोड़ा सा कड़क रखना होता है आटा। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने इसको गूँथ लिया और अभी रख दे रही हूँ कुछ देर के लिए, तो ये सेट हो जाएगा। और अभी लाइट नहीं आई, अंधेरा भी हो रहा था, तो अभी ना मैं जा रही हूँ अभी से सिल बट्टे पे पीसने। तो यहाँ छत पे देखिए मैं आ गई हूँ और मौसम ये जो कलर चेंज हो गया है ना, तो एकदम बिल्कुल अंधेरा हो गया था। तो अब मुझे हो रहा था कि अगर लाइट नहीं आएगी तो मैं ऊपर भी नहीं आ पाऊँगी, अंधेरे में नहीं पीस पाऊँगी, तो फिर ये रह जाएगा। और क्या हुआ ना कि जब मैं पीस के गई और उसके बाद ही जो है लाइट फिर सही हो गई। तो ये सब होता है ना, मतलब दिक्कतें आती हैं, लेकिन कोई नहीं, चलिए मतलब एक दिन ये हो गया कि चलो आज मैं जो है सिल बट्टे का भी खा लेते हैं। तो बस यहाँ पे मैं पीस ले रही हूँ। और उड़द दाल को ना ऐसे सिल बट्टे पे पीसने या मिक्सर में भी थोड़ा सा जो है वो होता है, चिपकता है। मिक्सर में तो जल्दी पीसा ही नहीं जाता है बिना पानी के, और सिल पे जो है थोड़ा सा चिपकता है। तो यहाँ पे मैं पीस ले रही हूँ पूरा इसी तरह से।
और उसके बाद आ गई हूँ लेके नीचे। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई में तेल डाल रही हूँ और इसको जो है, जो उड़द दाल मैंने पीस के तैयार किया है, इसको जो है इसमें भून लूँगी। तो तेल में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे जीरा, थोड़ा सा आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा है, और हींग। तो हींग बहुत ही ज़रूरी है, उड़द दाल में हींग ज़रूर डालना चाहिए। जो है ना उड़द दाल ऐसा होता है ना, यहाँ पे धनिया पाउडर भी डाल रही हूँ, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल दूँगी जिससे टेस्ट अच्छा आएगा। तो उड़द दाल जो है थोड़ा सा वो इससे जो है प्रॉब्लम होती है, गैस की दिक्कत होती है, तो इसके लिए हींग का इसमें अच्छी मात्रा में, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन डालना बहुत ही ज़रूरी होता है, इससे ये थोड़ा सा नुकसान नहीं करता है। तो बस इसे भून ले रही हूँ अच्छे से और धीमी आंच पे ही भूनना है, बहुत तेज़ आंच पे नहीं, वरना ये कढ़ाई में चिपकने लगता है। और मैंने गैस ना बंद कर दिया था क्योंकि धनिया कट नहीं किया था, तो अभी धनिया कट करके डाल दे रही हूँ इसमें। इससे भी मतलब अब टेस्ट अच्छा आएगा। लहसुन मिर्च अदरक मैंने पहले ही मिला ही लिया था, तो अगर पीसते टाइम नहीं मिलाया है आपने तो आप बाद में उसका अलग से पेस्ट तैयार करके भी इसी टाइम मसाला भूनते समय मिला सकते हैं। तो बस इसे थोड़ा सा अच्छे से भून लेना है धीमी आंच पे, थोड़ा ये सूखा हो जाता है तो भरने में सही रहता है और थोड़ी सी इसकी टेस्ट भी अच्छी हो जाती है। तो बस यहाँ पे चला के अच्छे से और चलाते रहना है बराबर, वरना ये कढ़ाई में चिपकने लगता है। तो बस इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। और इधर अब मैं बना रही हूँ सब्जी, तो उसके लिए कढ़ाई में तेल डाल लिया है, जीरा, हींग, तेज़पत्ता और अब डाल रही हूँ यहाँ पे प्याज। तो आज मैं जिस तरह से आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ ना, ये सब्ज़ी पूड़ी पराठा इन सब के साथ, कचौड़ी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे जब तक टमाटर भुन रहा है, अरे सॉरी वो प्याज भुन रहा है, तो मैं टमाटर भी कट कर ले रही हूँ। एक टमाटर मैंने पीसा हुआ है लहसुन मिर्च के साथ और एक टमाटर यहाँ पे कट करके डाल रही हूँ। तो थोड़ा सा सही बनता है, पूरा पेस्ट डाल देने से ही ना बिल्कुल जैसे वो हो जाता है, जूसी हो जाता है, ग्रेवी ही बन जाती है। उसके बाद टमाटर डालने के बाद यहाँ पे पेस्ट भी मैंने डाल दिया है, लहसुन मिर्च अदरक है, टमाटर है, और इसको ढक दूंगी थोड़ी देर के लिए। थोड़ा देर ये भुन जाएगा तो उसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में वही हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर मैंने डाला था, नमक भी डाल दे रही हूँ। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे डाल रही हूँ करीब आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा जो है वो आ, सांभर पाउडर डाल रही हूँ। तो इससे भी ना टेस्ट थोड़ा सा अच्छा आता है, चटपटा हो जाता है जो है। और कश्मीरी लाल मिर्च भी मैंने डाल लिया है। तो बस मसालों को अच्छी तरह से भून लेना है डालने के बाद।
फिर यहाँ पे मसाले भुन चुके हैं देखिए, और तेल भी थोड़ा थोड़ा वो मसालों ने छोड़ दिया है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी, तो इसको भी डाल के हल्का सा चला लेना है। उसके बाद अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे आलू। तो आलू को इस तरह से हाथ से तोड़ के ना डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा मैश भी नहीं करना है, बस जैसे थोड़ा सा वो रहता है ना, मतलब हाथ से जो है मल दें, थोड़ा सा खुरदरा जैसे हो जाता है आलू, उस तरह से। तो बहुत ही अच्छा बनता है ये। इसमें ऐसा है ना कि आप कोई भी पेस्ट ना भी मिलाएं, अगर टमाटर लहसुन इसका अगर सिर्फ कट करके भी डाल देते हैं ना तो बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है। और बिना मसालों के, और कोई भी मसाला नहीं है, सिर्फ हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर भी अगर आपने डाल दिया और हरा धनिया वगैरह ये सब है थोड़ा सा, तो ये अच्छा बन जाता है, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और इसे आप किसी भी चीज़ के साथ आराम से खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे आलू मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने फिर से डाल दिया है। और जब मैंने ये बनाया था ना, मैं सोच रही थी ज़्यादा हो जाएगा सब्ज़ी वगैरह, लेकिन अभी लास्ट में आप देखेंगे ना सब्ज़ी मतलब बिल्कुल ख़त्म हो गया। इतना टेस्टी बना था सब्ज़ी और कचौड़ी दोनों कि सब लोगों ने बहुत ही मन से खाया। तो यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर भी डाल, धनिया भी कट करके डाल दिया है और गरम मसाला भी डाल दे रही हूँ। तो बस कुछ ही देर में सब्ज़ी हो जाएगी। और यहाँ पे आटा भी सेट हो गया है अच्छी तरह से। तो इसे भी ना थोड़ा सा तेल लगा के जो है गूँथ लूँगी हाथ से कि थोड़ा सा और सॉफ्ट हो जाए, भरने में थोड़ा सा जैसे सही रहे। पानी नहीं लगाना है, पानी से गीला नहीं करना है, सिर्फ जो है इस तरह से तेल या घी जो भी आप लगाना चाहें तो उससे ये सही रहता है। तो बस यहाँ पे अब मैं तैयारी कर लूँगी, क्योंकि सब्ज़ी भी बनी चुकी है। जब तक मैं ये सब फ्राई करने के लिए रेडी करूँगी तब तक यहाँ पे देखिए सब्ज़ी हो रही है। बस एकदम हाई फ्लेम पे इसको थोड़ी देर और पका लूँगी तो ये हो जाएगा। तो यहाँ पे लास्ट में मैं नमक मिला रही हूँ। भूनते समय मैंने नमक नहीं मिलाया था, क्योंकि ना नमक डालने से थोड़ा सा ये मॉइस्चर छोड़ने लगता है, तो इस वजह से मैं नमक बाद में मिलाती हूँ। वैसे भूनने के बाद तो कम ही चांस रहते हैं, लेकिन मैं इस ऐसे ही बनाती हूँ भरते समय। देखिए सबका तरीका अलग-अलग होता है, मैं जिस तरीके से बनाती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। और सब लोग कैसे बनाते हैं, मतलब सबका अपना अपना जो है तरीका, आइडिया, सबका ट्रिक अलग-अलग होता है। तो यहाँ पे सारी जो है आटो, आटे की जो है छोटी-छोटी लोइयाँ लेके और उसी में मैं भर रही हूँ। तो देखिए मेरा भरने का तरीका ये है, मैं इस तरह से कटोरी की तरह बना के उसके बाद ही भरती हूँ। कोई भी भरने वाला पराठा मैं बनाती हूँ तो इसी तरह से बनाती हूँ। तो बस मैंने भर लिया है पाँच छः ठो और इसको छोटा-छोटा इसी तरह हल्के हाथों से बेल लूँगी ताकि ये जो है फूटे नहीं। अगर ज़्यादा ज़ोर से हम प्रेशर दे के बेलन लगाएंगे ना तो ये फूट जाएगा। तो फिर वही है, कढ़ाई में डालने के बाद थोड़ी सी दिक्कत होने लगती है, फट जाता है जो है पूड़ी। तो तेल यहाँ पे हो गया है, तो अब मैं डाल रही हूँ और चेक कर रही हूँ ना कि कहीं इधर उधर फूटा तो नहीं है। तो एक दो फट जाता है, ऐसा नहीं है कि हम इतने ट्रेंड हैं या हमसे नहीं फटता है, फट जाता है एक आध, तो उसको ना मैं लास्ट में जो है वो करती हूँ, फ्राई करती हूँ, क्योंकि फिर उसमें से निकलने लगते हैं मसाले ना, तो तेल पूरा ख़राब हो जाता है, तो उसको मैं लास्ट में करती हूँ। और यहाँ पे देखिए ये पहला मैंने डाला ना, तो ये अच्छी तरह से जो है नहीं फूला हुआ है, देखिए। तो हो इसमें ये भी हो जाता है ना, फ्लेम का भी दिक्कत हो जाता है। अगर फ्लेम हाई या बहुत लो है ना तो भी जो है कचौड़ियाँ नहीं अच्छे से फूलती हैं। तो फ्लेम का भी ध्यान हो, देना होता है, मीडियम फ्लेम पे ही इसको जो है डालें, आ, बहुत ज़्यादा तेज़ फ्लेम पे नहीं और ना ही बहुत लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे देखिए अब ये पूड़ी फूल रही है। और क्या हो रहा था ना, जब मैं कैमरे को ऑन रख रही थी ना तो जो है कचौड़ियाँ नहीं फूल रही थी और उसके बाद जो है फूल रही थी। मैं भी देख रही थी कि मतलब इसको पता नहीं क्या हुआ है जो है। तो यहाँ पे बस कचौड़ियों को तल रही हूँ और यहाँ पे मैं खाना भी निकाल ले रही हूँ पापा को सबसे पहले। तो बस गर्मा गर्म फ्राई करूँगी और सबको देते भी जाऊँगी। तो मैं ऐसे ही करती हूँ, बनाती जाती हूँ और सबको परोस भी देती हूँ, सब लोग खाते रहते हैं। तो गर्मा गर्म अच्छा भी रहता है ना, सबको बना के देते जाओ। और इसको बनाने में ना थोड़ा सा टाइम लगता है जो है, थोड़ा सा टाइम लेके बनाना होता है। और देखिए एकदम बिल्कुल खस्ता बना है, एक एक ही मैं बना रही हूँ क्योंकि कढ़ाई छोटी है तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। बहुत तेज़ आंच पे इसे बिल्कुल भी ना बनाएं, नहीं तो फिर ये ऊपर से तो हो जाएगा लेकिन अंदर से थोड़ा सा कच्चा ही रह जाएगा।
बच्ची दादा को और ले जाओ दे दो, दादा को और ले जाओ दे दो, प्लेट दो, प्लेट प्लेट दो। अभी देखिए सारी कचौड़ियाँ बिल्कुल फुली फुली सी हो रही हैं, ये देखिए दिखा दे रही हूँ, वरना आप बाद में कहेंगे कि एक भी कचौड़ी जो है फूली नहीं थी। तो बस ले जा रही हूँ तन्मय को देने, तन्मय खाना खा रहा है और ना सारी कचौड़ियाँ ख़त्म हो गई है। और ये भी देखिए, ये जो मैंने लगाया था ये भी ख़त्म हो गया है। तो अभी मैंने ये अलग जो रखा था इसमें चल रही हूँ नमक मिला के फिर अपने लिए बनाऊँगी।
तो तन्मय को दे देती हूँ।
तो यहाँ पे अब मैं अपने लिए निकाल ले रही हूँ, उन लोग को मैंने दे दिया है तो मुझसे भी अब इंतज़ार नहीं हो रहा है जो है। और मैं ना बना के तुरंत ऐसे ही गर्मा गर्म ले लेती हूँ। तो ये सब चीज़ें रहती हैं तो। तो बस मैंने ले लिया है, देखिए आप सब भी खा लीजिए।
तो खाना पीना हो चुका है और सारा काम भी मैंने ख़त्म कर लिया है, किचन क्लीन कर ली है और अभी हाथ मुँह धो के आ रही हूँ। तो थकान हो गई। आजकल ना मेरी तबीयत थोड़ी सी अच्छी नहीं चल रही है, बहुत ख़राब भी नहीं कर सकते हैं लेकिन अच्छी भी नहीं है। दिक्कत हो रही है, खड़े होके खाना बनाने में समस्या हो रही है, मतलब पैर में दर्द, कमर में दर्द, ये सब हो रहा है। और लगी थी मैं छः बजे और अभी टाइम दस बज रहे हैं। तो क्या हुआ कि वही लाइट के चक्कर में जो है आधा घंटा तो लाइट के चक्कर में चला गया। मैं सोच रही थी अब आएगा अब आएगा जो है, लेकिन नहीं, लाइट सही हुआ। और जो ही मैं ऊपर से ना सिलबट्टे से पीस के आई तो तुरंत लाइट जो है ठीक हो गई। वही है ना, फिर उसके बाद गुस्सा भी लग रहा था, लेकिन ठीक है, फिर मैंने सोचा चलो बढ़िया है, आज थोड़ा सा सिल बट्टे का भी टेस्ट लिया जाए। कहाँ कभी नहीं पीसा जाता है, बहुत ऐसे ही रेयर, जैसे कि कभी इमरजेंसी में लाइट नहीं रहती है तभी सिल बट्टे का इस्तेमाल होता है, वरना कहाँ इस्तेमाल होता है। तो अब बस दूध तन्मय को देना बाकी है। और कचौड़ियाँ ना बहुत अच्छी बनी थी <laughs> और जब मैं कैमरा स्टार्ट कर रही थी तो वो जो है नहीं फूल रही थी, और जब मैं बंद कर दे रही थी तब फूल रही थी। अजीब, मतलब ये सब भी ना अजीब अजीब जैसे होता है, इत्तेफाक ही इसको बोल सकते हैं। ऐसे ही मैं जो है आज एक और वीडियो मैंने सुबह जो है शूट किया, तो जब मैं वीडियो स्टार्ट कर रही थी ना, लाइट ही उस कमरे की बंद हो जा रही थी, लाइट कट जा रही थी। तो ऐसा ही होता है। लेकिन अब अपनी तारीफ़ क्या बताऊं, लेकिन कचौड़ियाँ बहुत अच्छी बनी थी। और मैंने पता है दो मैं लेके आई थी कि दो खाऊंगी, हो सकता है तीन खाऊं, लेकिन फिर उसके बाद चार मैंने खाया और सारे ख़त्म हो गए, एक भी बचा नहीं है। और सुबह के लिए बस थोड़ा सा आटा और वो जो है उसका भरावन जो होता है वो वो तो मैंने पहले ही निकाल के रखा था कि शायद ज़्यादा हो जाए। तो ये सब चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा बन भी जाती हैं, लेकिन सब्ज़ी बिल्कुल भी एक लोग के लिए, मतलब तन्मय खा सकता है, उसकी कल छुट्टी है तो वो खा सकता है, सुबह उसको बना के दे दूँगी, नाश्ता में हो जाएगा। तो चलिए फिर वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। चल रही हूँ तन्मय को दूध दूँगी, उसके बाद फिर आऊँगी सोने। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।